नमस्कार दोस्तों मौराकिस और आप देए टेक्निक कैन सेनल तो आपका बहुत स्वागा दिवाद फिर से इस प्लेटफारम के उपर आधम बात करने वाले हैं IR कीबोर्ड टेकनोलोजी के बारे में कि कीबोर्ड के अंदर IR टेकनोलोजी क्या है क्योंकि रेजर वगेरा के काफी सारे अलग-अलग महंगी महंगी तो कीबोर्ड निकल करते हैं उनके अंदर IR टेकनोलोजी आपर दी जाती है दर असल यह टेकनोलोजी है क्या दीजिसी के बारे में जो आपको बहुत इस रल बासा में आपर मैं समझाने वाला हूं आगे इस के अंदर जल्दी से वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपरी फ्रेंड्स को पाइए सुरू करते हैं करें आज है कि दो positivity करें के بारे में कीबोर्ड के अंदर नौर्मलीаться मींंधि कीबोर्ड सजा है जिसके उपर में वीडियो बना चुका हो साथ ही मक निकल के के उपर भी वीडियो मा बना चुका हूं, दो गीबोर्ट यहां पर हो जाती हैं, यानि दो टेकनलोजी तो हो जाते हैं, लेकिन तीसरी यहां पर IR कीबोर्ड टेकनलोजी निकल के आगि, IR का मतलब होता है infrared, infrared जो एक प्रकार का sensor है, जो कि sense करता है किसी भी चीज को, या फिर नाम से जो है infrared sensor को भड़ा चड़ा कर अपनी टेक्नलोजी के साथ से या पर यूज लिया जाता है वही टेक्नलोजी कीबोड की निए से या पर लगा जी जाती है और यी keyboard इस पेसली जो है gamers के लिए काफी आपर फाइदे मन हो सकता है किस परकार से keyboard काम करता हूँ आपको यह बता जिता हूँ नोर्मली अगर आप कार चलाते हैं या फिर कहीं पर आप ने कार चलाते हुए देखा तो वहापर जो है एकसीलेटर का काम होता है कि एकसीलेटर जितना आप दबाओगे उतना ही आपर कार दोड़ने वाली है यही वाली टेकनोलोजी कीबोर्ड के अंदर किले आएगा उसमें की दबाने की अलग अलगीयां पर टेकनिक हो जाती है किस प्रकार सी जो है कि को दबाया गया है थोड़ा सा धीरे दबाया थोड़ा तेज या फिर काफ़ी दबाएगी यह तो उसे सेंस करके आपर डिस्प्ले करने वाला है उसी के ऊपर जो है कमांड है लगाता चलती चली जाए इसी को बोलते हैं IR टेक्नोलोजी एक्सिलेटर और IR कीबोर्ड के अंदर लगभग एक समार टेक्नोलोजी है है नॉर्मल सभी को समझाने के लिए मैंने कुछ इस प्रकार के एक्जाम्पल्स यहां पर ह्यूज किये हैं बाकि अगर आपको जाना तो आप अपने टीचर से पूछ सकते हैं अगर आप स्टुडेंट हैं सी इंजिनेरिंग कोलेज के आशा करता हूं दोस्ते जानकारी आपक पसंद आई होगी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें अपने फ्रेंड्स को सेट जरूर करें कोई सवाल है तो कोमेंट कर दें तक नीचेहिन और पंदेमात्रम